जारखंड के गढ़वा में धर्म के नाम पर शिक्षण संस्थानों में मनमानी का मामला सामने आया है यहां मुस्लिम समुदाय के लोगों के द्वारा सालों से चली आ रही प्रार्थना को भी सामप्रदाइक्ता का रंग दिया जा रहा है यहां मध्य विद्याले के प्रधाना ध्यापक पर ग्रामीडों ने दबाव दे कर कहा कि स्थानिया इस्थर पर मुस्लिम समाज की आबादी 75 प्रतिशत है इसलिए नियम भी हमारे अनुरूप ही बनाने होंगे स्कूल की प्रार्थना भी हमारे हिसाब से होगी मुस्लिम समाज के लोगों ने प्रधाना ध्यापक को सालों से स्कूल में चली आ रही प्रार्थना को बदलने के लिए विवश कर दिया अब दयाकर दान प्रार्थना को भी बंद करवा कर तुही राम तुही रहीम है प्रार्थना शुरू करा दी गई है इतना ही नहीं प्रार्थना के दौरान बच्चों को हाथ जोडने से भी मना कर दिया गया है ग्रामेडों की जित के आगे विवश प्रधाना ध्यापक अब यहां बदले रूप में प्रार्थना करवा रहे हैं उन्होंने इसकी जानकारी केरवा डिय पंचायत के मुख्या और शिक्षा विभाक के अधिकारियों को दी है प्रधाना ध्यापक युगेश राम का कहना है कि पिछले चार महीने से मुस्लिम लोगों ने स्कूल में जबरन प्रार्थना को बदलवा दिया है कई बार मुस्लिम समुदाय के युवक एस मुद्धे पर स्कूल में आकर हंगामा भी कर चुके हैं प्रधाना ध्यापक द्वारा सूचना दिये जाने पर मुख्या शरीफ अंसारी ने हंगामा करने वाले मुस्लिम समुदाय के युवकों को स्कूल संचालन में किसी प्रकार का हस्तक शेप नहीं किये जाने के लिए समझाया लेकिन ग्रामेड जब नहीं माने तो मुख्या ने गाउवालों के अनुसार ही प्रधारा ध्यापक को स्कूल संचालन की सलाह दी मामले में प्रभारी जिला शिक्षा पतादिकारी कुमार मयंक भूशन का कहना है कि स्कूल में प्राथना सभा को अपने हिसाब से कराने को लेकर विद्याले के शिक्षकों को मजबूर किये जाने की सूचना मिली है इसकी जाच कराई जाएगी सरकारी आदेश की अवहिलना करने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी इधर मुख्या शरीव अंसारी ने कहा कि मुझे इसकी जानकारी आज ही मिली है मैं मंगलवार को विद्याले प्रबंधन समिती और ग्रामीडों की बैठक कर इसका समधान करने की कोशिश करूँगा किसी भी कीमत पर गंगा जमुनी तहजीब को बरकरार रखा जाएगा ब्यूर रेपोर्ट आज की खबर